नमस्कार दोस्तों, कहानियों की श्रृंखला में आज सुनेंगे चित्रा मुद्गल जी की कहानी पत्नी। लेकिन उससे पहले मेरा आपसे विनम्र अनुरोध है कि अगर मेरे द्वारा सुनाई हुई कहानियाँ आपको अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों और परिचितों में शेयर भी करें। बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। आज सुनिए पत्नी। द्वार पर थपथपाहट। कौन? यमराज की नींद उचटी। हम हैं स्वामी, आपके दूत। अर्धरात्रि में? क्या बात है? बात कुछ विशेष नहीं प्रभु, मृत्युलोक से एक उद्दंड प्राणी जबरन घुस आया है। तुम क्यों लाए उसे? लाए नहीं, वह स्वेच्छा से चला आया। क्या उसका यह दुस्साहस, बगैर हमारी आज्ञा के चला आया? आप इसी से पूछ लीजिए, इसने हमारी नाक में दम कर रखा है। हम दस सेवक इसे संभालने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन यह संभाल में नहीं आ रहा। ले आओ। मनुष्य, तुम हमारी आज्ञा के बिना परलोक में कैसे घुस आए? जानते हो इससे हमारा अनुशासन और विधान भंग हुआ है। इस अपराध के लिए हम तुम्हें भयंकर से भयंकर नरक दे सकते हैं। महाप्रभु, वह नरक निश्चित ही उस नरक से भयंकर नहीं होगा जो मैंने भोगा है। क्या मतलब? मृत्युलोक में नरक की स्थापना? यह हमारे संविधान का महानतम अपमान है। क्या मृत्युलोक के प्राणी शाश्वत व्यवस्था के प्रति विद्रोही हो गए? तत्काल चित्रगुप्त को हमारी सेवा में उपस्थित करो। जो आज्ञा प्रभु। एक दूत सिर झुकाकर चला गया। यह बात नहीं महान्यायपालक, मेरा नरक भोग आपकी व्यवस्था से सर्वथा भिन्न है। वह कैसे? स्वामी, मैंने अपनी पत्नी के दुर्व्यवहार से तंग आकर आत्महत्या कर ली और सीधा आपके न्यायालय में चला आया। हम समझे नहीं वत्स, आत्महत्या हमारी व्यवस्था के प्रति विद्रोह है, फिर एक विद्रोही न्याय की कामना कैसे कर सकता है? हे महादंडाधिकारी, मेरी पत्नी सोते जागते खाते पीते हमेशा मुझे कोचती रहती है। उसके व्यवहार से तंग आकर मैं एक वेश्या के पास जाने लगा, जहां मुझे सच्चा सुख और सच्ची शांति मिली। मेरी सुख शांति का समाचार पाकर मेरी पत्नी प्रतिशोधी हो उठी। मुझे चौदह वर्ष के अशांत वैवाहिक जीवन के बाद आत्महत्या को विवश होना पड़ा। तभी चित्रगुप्त आ गए। आपने मुझे याद किया प्रभु? चित्रगुप्त ने आंखें मलते हुए पूछा।
हाँ चित्रगुप्त, मृत्युलोक का यह प्राणी बगैर हमारी आज्ञा के यहाँ चला आया है। इसका खाता देखकर बताओ कि आखिर यह अव्यवस्था क्यों पैदा हुई। जो आज्ञा महामहिम। चित्रगुप्त ने खाता पलटना शुरू कर दिया। फिर एक स्थान पर निशान लगाते हुए बोले, स्वामी, इस मानव की आयु अपने विधान के अनुसार अभी 26 वर्ष शेष है। यह सत्य है महाराज कि इसकी पत्नी ने इसे असमय आपकी सेवा में आने के लिए बाध्य कर दिया। यह प्राणी आजकल मृत्युलोक की एक वेश्या को प्राणपण से प्रेम करता है। चित्रगुप्त, तुम जानते हो कि हम अपने विधान का कितना सम्मान करते हैं। इस प्राणी को अभी इसी समय वापस मृत्युलोक भेज दो और उस वेश्या को इसकी पत्नी बना दो। जो आज्ञा न्यायपालक। यमराज ने मनुष्य से पूछा, अब तो तुम अपनी आयु के शेष वर्ष पूरे करना चाहोगे? कृतज्ञ प्राणी उनके चरणों में लौट गया। आयु दुगनी दे देंगे तो प्रभु मुझ अकिंचन पर विशेष कृपा होगी। विधान परिवर्तित नहीं हो सकता वत्स। द्वार पर थपथपाहट। कौन? यमराज की खींच भरी आवाज उभरी। हम हैं स्वामी, आपके दूत। इस समय बात क्या है? अपराध क्षमा हो प्रभु, वह प्राणी जिसे आपने एक माह पूर्व मृत्युलोक वापस भेजा था, पुनः स्वेच्छा से आ गया है। उसकी आयु तो अभी पच्चीस साल ग्यारह महीने शेष है, फिर क्यों आया? पता नहीं महाप्रभु। ठीक है, ले आओ कक्ष में। वह प्राणी प्रवेश करते ही बिलख कर यमराज के चरणों में गिर पड़ा। अब तुम्हें कौन सी व्यथा है मानो? हमने तुम्हारी इच्छित पत्नी तुम्हें सौंप दी थी। भगवान, जब से वह वेश्या मेरी पत्नी बनी है, उसका व्यवहार एकदम बदल गया है। वह मेरी पूर्व पत्नी से भी अधिक उग्र और उदंड हो उठी है। प्रतिपल मेरी पूर्व पत्नी का नाम ले लेकर मुझे कोचती रहती है। जीना दूभर हो उठा तो मैंने तंग आकर पुनः आत्महत्या कर ली। कुछ भी हो, हमारी व्यवस्था और विधान नहीं बदल सकता। तुम्हें अब उन दोनों पत्नियों के साथ 25 साल 11 महीने गुजारने होंगे। वह प्राणी बिजली की भांति तड़का और यमराज के चरणों में उसकी सूक्ष्म देह ने भी प्राण त्याग दिए। तो ये थी कहानी। कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट करके ज़रूर बताएं।